सोमवार को रामपुर से पूर्वसांसा जयरप्रदा मुरादबाद कोट पहुची जहां उनको आजम खान द्वारा दी गई हेट स्पीच के मामले में गवाही देनी थी उन्होंने कहा कि आजम खाओ और स्टी हसन पर मैंने मुकदमा किया था जिसमें आज मेरी गवाही थी लेकिन माननीय न्यायाले ने ये तारीख 25 अक्टूबर कर दी है अब अगली सुनवाई 25 अक्टूबर को होगी उन्होंने आगे कहा कि मुझे बहुत खुशी है कि मिथुन चकरवर्दी जी को दादा साहब फाल के अवार्ट दिये जाने वाला है मैं उन्हें बढ़ाई देना चाहती हूँ ये दादा के लिए खुशकबरी नहीं बलकि पूरी इंडस्ट्री के लिए खुशकबरी है मैं आई और पूरे प्रक्रिया के बाद 25 अक्टोबर को फिर से डेट दिये हैं तो मैं जरूर अक्टोबर 25 में आऊंगी और गवा देने हूं हमें बहुत बहुत ये खुशकबरी है कि मितुन चक्रवर्ती जी के लिए दादा फाल के अवार्ड बहुत प्रस्टीजिस अवार्ड उनको दिया जाने वाले हैं तो मैं बधाई देना चाहती हूं इस्चुबावसर पर और दादा के साथ मितुन दा के साथ हम लोगों का अभी दो फिल्म तयार हो रहें एक तो रिवास और एक अभी जो है फ्यूज फाउजी जो है वो हम काम कर रहे हैं मितुन दा के साथ तो मुझसे जादा कोई खुश तो मुझसे बनाए रहे और हमारे इंडस्री के उपर भी मोदी जी के उनके आशिरवाद रहे हैं मारा तरकान ने आज जायकू राजय माता का तरजया दिया है राजय माता है गो माता तो राजय माता ही है